नमस्कार, मैं दीपक सिंह आपका स्वागत करता हूं ग्रो Digitally वीडियो सीरीज के इस दूसरे वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने profile को optimize कैसे करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपके बिजनेस में आपके साथ जुड़े। अपने profile को optimize करना क्यों ज़रूरी है? जब हम इंटरव्यू देने जाते हैं तो अपने रिज्यूम को कितने अच्छे ढंग से सजा कर लेकर जाते हैं। आपका नाम, आपका एड्रेस, आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपका वर्किंग एक्सपीरियंस, आपकी हॉबी क्या है, आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, आपका स्ट्रेंथ क्या है, आप उसको कितने अच्छे ढंग से, सुंदर ढंग से सजा कर लिखते हैं। जब आप पंद्रह बीस हज़ार रुपये की नौकरी पाने के लिए अपने रिज्यूम को कितने अच्छे ढंग से सजा कर लिखते हैं तो आप एक बिजनेस बिल्ड करना चाहते हैं, आप एक अंपायर बिल्ड करना चाहते हैं, तो क्या आपको अपने profile को सजाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी? एक और उदाहरण से समझते हैं। जब हम पहले फिजिकली किसी को प्लान देने जाते थे तो कितने अच्छे ढंग से ड्रेस कोड पहन करके जाते थे। क्यों? क्योंकि कहा गया है ना कि your first impression is the last impression. जो हमारा पहला इंप्रेशन होता है वो हमारा आखिरी इंप्रेशन होता है। ऐसा क्यों कहा जाता है कि हमारी पहली इंप्रेशन हमारी आखिरी इंप्रेशन होती है? जब हम किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो एक मिनट के अंदर अंदर हम उस व्यक्ति के प्रति अवधारणाएं सेट करना शुरू कर देते हैं। क्या क्या मन में अवधारणाएं चलने लगती है कि यह व्यक्ति अमीर है या गरीब है, यह कम बोलता है या अधिक बोलता है, यह व्यक्ति सक्सेसफुल है या अनसक्सेसफुल है, यह शर्मीला है या बात करने वाला है, इस पर विश्वास किया जा सकता है या इस पर विश्वास नहीं किया जा सकता है। ऐसे बहुत तरीके के अवधारणाएं हैं जो हमारे मन में चलती रहती है। इसीलिए कहा जाता है कि आपका पहला इंप्रेशन आखिरी इंप्रेशन होता है। उसी तरह जब आपका लीड, जब आपका प्रोस्पेक्ट पहली बार आपके profile पर आता है तो आपके profile को देखता है और अगर उसे आपका profile एक कामयाब व्यक्ति की नहीं लगती है, एक ऐसे व्यक्ति की नहीं लगती है जो उससे अधिक जानकारी रखता है, तो वह आपको फॉलो नहीं करेगा, वो आपका दोस्त बनने में इंटरेस्टेड नहीं होगा। और जब आपको फॉलो नहीं करेगा, जब वो आपका दोस्त नहीं बनेगा, तो वो आपके साथ बिजनेस नहीं करेगा। इसीलिए अपने profile को optimize करना बहुत ही ज़रूरी है। अपने profile को optimize करने के लिए मैं आपसे छः पॉइंट शेयर कर रहा हूं। आप इस छः पॉइंट को अगर ध्यान से समझ करके इस पर काम कर लिए तो आपकी profile बहुत ज़बरदस्त तरीके से optimize हो जाएगी और जो भी आपके profile पर आएगा आपको फॉलो करेगा और आपके बिजनेस का हिस्सा जरूर बनेगा। सबसे पहला है यूज़र नेम। आपका यूज़र नेम ही आपका ब्रांड बनाता है। आपका यूज़र नेम ही वो चीज़ है जिससे लोग आपको जानते हैं, आपके ब्रांड को जानते हैं। इसीलिए अपने यूज़र नेम को शॉर्ट और सिंपल रखें। अपने यूज़र नेम को ऐसा रखें जो आसानी से याद रहे ताकि लोग उसे आसानी से सर्च कर सकें।
यूज़र नेम आपका खुद का नाम हो सकता है या आपके बिजनेस का नाम हो सकता है। जैसे डॉक्टर विवेक बिंद्रा एक उनका खुद का नाम है, डॉक्टर उज्जवल पाटनी, संदीप महेश्वरी ये उनके खुद का नाम है और उनका इसी नाम से ब्रांड बना हुआ है। और कुछ लोग अपने बिजनेस के नाम से जाने जाते हैं, जैसे बीबी की वाइन्स, भुवन बाम को जानते हैं, कैरी मिनाटी, अजय नागर। इस तरीके से कुछ लोग खुद के नाम से जाने जाते हैं, कुछ लोग अपने बिजनेस के नाम से जाने जाते हैं। तो आप खुद का नाम या अपने बिजनेस के नाम से अपना यूज़र नेम बना सकते हैं। यूज़र नेम को ज़्यादा फैंसी ना रखें, ज़्यादा स्टाइलिश ना रखें, शॉर्ट और सिंपल रखें ताकि लोग उसे आसानी से याद रख सकें। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका profile pic. आपके profile pic पर आपका खुद का फोटो होना चाहिए। वो कहा जाता है ना कि एक इमेज एक हज़ार शब्दों के बराबर होता है। अपने profile pic पर अपना फोटो लगाएं और वो आपका इमेज प्रोफेशनल होना चाहिए, हाई क्वालिटी का होना चाहिए। बहुत लोग क्या गलती करते हैं, अपने profile pic के जगह पर ग्रुप फोटो लगा देते हैं या किसी पहाड़ का या किसी देवता का फोटो लगा देते हैं। ऐसा ना करें, आपका profile pic है तो उसमें आपका फोटो होना चाहिए। तीसरा है आपका cover pic. Cover pic में दो चीज़ों को मेंशन करना ज़रूरी है। पहला, आप कौन हैं और आप क्या करते हैं। पहला, आप कौन हैं, आपके अंदर की क्या एक्सपर्टीज़ है, आप digital marketing एक्सपर्ट हैं या आप social media एक्सपर्ट हैं या आप कोई एडवाइज़र हैं। चौथा, आपका बायो या अबाउट सेक्शन। आप अपने बारे में लिखें कि आप कौन हैं, आप क्या करते हैं और आपकी क्या एक्सपर्टीज़ है, आपका क्या विजन मिशन, क्या गोल है और लोग आपको क्यों फॉलो करें। आपको अपने बायो को इतने अच्छे ढंग से सजा कर लिखना है कि लोग आपको फॉलो करें। और पांचवा है स्टोरी और हाईलाइट। आप अपने स्टोरी और हाईलाइट में अपने अर्निंग को दिखा सकते हैं, टेस्टिमोनियल्स दिखा सकते हैं, यानी कि आपके टीममेट में या आपके कंपनी में किसी ने अपने ड्रीम को अचीव किया है उसके पिक को आप लगा सकते हैं। आप अपने लाइफ स्टाइल के बारे में दिखा सकते हैं, आप ट्रेवलिंग कर रहे हैं, आप इंजॉय कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, उस चीज़ को आप अपने हाईलाइट और स्टोरी में दिखाइए। और छठवां है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपकी पोस्ट। आपके पोस्ट करने का क्या उद्देश्य है? लोग आपके पोस्ट को देखें, लोग उसे लाइक करें, लोग आपके पोस्ट पर कमेंट करें और लोग आपके पोस्ट को शेयर करें। यही उद्देश्य होता है लोगों का। तो आप अपने पोस्ट को इस तरीके से क्रिएट करें ताकि लोग आपके पोस्ट को देखें, उसे लाइक करें, उसे शेयर करें और उस पर कमेंट करें। तो पोस्ट करते समय आप कुछ बातों को ज़रूर ध्यान में रखें। सबसे पहला बात, मेक इंगेजिंग कंटेंट। अपने कंटेंट को इंगेजिंग रखें। इंगेजिंग रखने के लिए या तो आप इंटरटेनिंग कंटेंट डालिए या आप एजुकेटिंग, यानी जो लोगों के एजुकेट करता है, जो लोगों के जीवन में कुछ बदलाव लाता है, कुछ इंप्रूवमेंट लाता है, वैसे कंटेंट को डालें, वैसे पोस्ट को डालें।
दूसरा, ट्राई टू मेंटेन थीम। अपने थीम को मेंटेन रखें। थीम को मेंटेन करने के लिए आप दो बातों को समझ लीजिए कि आपका गोल क्या है और दूसरा आपका टारगेट ऑडियंस कौन है। आपका गोल कि मतलब आप अपने जो टारगेट ऑडियंस है उससे क्या कराना चाहते हैं, वह आपके लीड बने, वो आपके बिजनेस में आपके साथ जुड़े। जो भी आपने थीम बनाया है उस थीम को मेंटेन रखना है। तीसरा, क्रिएट रील्स एंड वीडियो। अगर आप चाहते हैं कि आपके फॉलोअर तेज़ी से बढ़े, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऑर्गेनिकली अपने बिजनेस में लाएं, तो आपको रील्स और वीडियो बनाना पड़ेगा, क्योंकि रील्स की जो रीच होती है वो बहुत हाई होती है। अगर आपके कम फॉलोअर हैं तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप आज से रील्स और वीडियो बनाना स्टार्ट कर दीजिए, आपके फॉलोअर तेज़ी से बढ़ेंगे और आपको लीड भी बहुत मिलेगी। मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने लिए अनलिमिटेड कंटेंट कहां से लाएं। उस वीडियो में मैं आपको इतने कंटेंट आइडिया देने वाला हूं कि आप वीडियो बनाते बनाते थक जाएंगे, रील्स बनाते बनाते थक जाएंगे, आपके कंटेंट्स कभी ख़त्म नहीं होंगे। और चौथा है शो योरसेल्फ। तो खुद को दिखाने की कोशिश करें, इससे आपका ब्रांड बिल्ड होता है और जब आपका ब्रांड बनता है तो लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं और जब लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं तो आपके साथ बिजनेस करते हैं। और पांचवा है कंसिस्टेंसी। निरंतरता के साथ पोस्ट करते रहें। ऐसा नहीं कि आज पांच पोस्ट डाल दिया फिर एक हफ्ते के लिए सो गए। निरंतर डेली एक या दो पोस्ट आपको डालते ही रहना है, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करते रहें। तो आज मैंने आपको बताया कि अपने profile को optimize कीजिए, अपने यूज़र नेम को शॉर्ट और सिंपल रखें। दूसरा, अपने profile pic पर अपना पिक लगाएं और वो प्रोफेशनल पिक होना चाहिए। तीसरा, आपका cover pic, आपका cover pic आप कौन हैं और आप क्या करते हैं, इन दो चीज़ों को दर्शाना चाहिए। चौथा, आपका बायो या अबाउट सेक्शन, आप अपने बारे में लिखें कि आप कौन हैं, आप क्या करते हैं और आपकी क्या एक्सपर्टीज़ है, आपका क्या विजन मिशन, क्या गोल है और लोग आपको क्यों फॉलो करें। आपको अपने बायो को इतने अच्छे ढंग से सजा कर लिखना है कि लोग आपको फॉलो करें। और पांचवा है स्टोरी और हाईलाइट, अपने अर्निंग को, अपने लाइफ स्टाइल को अपने स्टोरी और हाईलाइट में डालें। छठवां है पोस्ट, निरंतरता के साथ पोस्ट करते रहें। पोस्ट करते समय आप अपने सेंट्रल थीम को मेंटेन करके रखें। यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक और अन्य लोगों तक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।